अध्याय नौ, स्वर्णयुग, ऐतिहासिक स्मारक। गुप्त काल में कला की विभिन्न विधाओं में प्रगति देखने को मिलती है। भारतीय इतिहास में गुप्त काल को स्वर्ण युग कहा जाता है। गुप्त काल की स्थापत्य कला का सबसे बड़ा उदाहरण तत्कालीन मंदिर है। इस युग में सभ्यता और संस्कृति का काफ़ी विकास हुआ, जिनमें साहित्य, मूर्तिकला, वास्तुकला और चित्रकला प्रमुख हैं। मंदिर निर्माण कला का जन्म यहीं से हुआ। गुप्तकालीन मंदिर छोटी छोटी ईंटों एवं पत्थरों से बनाए जाते थे। इस समय के मंदिर ऊँचे चबूतरे पर बनाए जाते थे। गुप्त काल में बनी भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ सारे संसार में प्रसिद्ध हैं। बुद्ध की लाल बलुआ पत्थर से बनी मूर्ति एक असाधारण उदाहरण है। सारनाथ में भी बुद्ध की मूर्ति का शांतिपूर्ण सजीव रूप वंदनीय है। गुप्त काल में प्राचीनतम गुहा मंदिर निर्मित हुए। इस युग का सबसे सुंदर मंदिर ललितपुर ज़िले में देवगढ़ का दशावतार मंदिर है। इस मंदिर में गुप्त स्थापत्य कला पूर्ण विकसित दिखाई पड़ती है। इसमें बारह मीटर ऊँचा एक शिखर है और चार मंडप हैं। इसके दरवाजे के खंभों पर सुंदर मूर्तियाँ बनी हैं। दिल्ली में कुतुब मीनार के पास गुप्त काल में बनी लोहे की लाट नीचे से ऊपर तक लोहे की बनी है। इस पर जंग का एक धब्बा तक नहीं आया है। सदियों तक आंधी, तूफ़ान और भूकंप के झटके झेलने के बाद भी यह जरा सा भी नहीं हिला डुला। गुफा मंदिर। गौतम बुद्ध एवं बौद्ध धर्म को मानने वाले उनके शिष्य शांति पसंद करते थे, इसलिए उन्होंने जंगल और पहाड़ों में सुनसान स्थानों को चुना। बौद्ध धर्म को मानने वाले राजाओं ने पहाड़ों और गुफाओं को कटवाकर मंदिरों का निर्माण करवाया। अजंता और एलोरा की बाघ गुफाएँ भी इसी श्रेणी में आती हैं। इन गुफाओं में बाघ निवास करने लगे थे, इसलिए इनका नाम बाघ गुफा पड़ा। महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास सह्याद्री पर्वत श्रेणियों में लगभग तीस गुफाओं में काले पत्थरों को काटकर ये मंदिर बनाए गए हैं।
यहाँ मूर्तिकला और चित्रकला के सुंदर उदाहरण देखने को मिलते हैं। एलिफेंटा के गुफा मंदिरों में भगवान शिव की मूर्ति है। मंदिर में एक बड़ा हॉल है, जिसमें भगवान शिव की नौ मूर्तियाँ उनकी विभिन्न मुद्राओं को प्रस्तुत करती हैं। दक्षिण भारत के महाबलीपुरम में भी पर्वत श्रृंखलाओं को काटकर मंदिरों का निर्माण किया गया है। यहाँ मूर्तियों की भरमार है। इनमें मानव, देवता, राक्षस सभी की आकृतियाँ विद्यमान हैं। एलिफेंटा की गुफाएँ सात गुफाओं का समूह है। कोणार्क का सूर्य मंदिर। कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा राज्य के पुरी नामक शहर में स्थित है। यह बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। उड़ीसा में समुद्र के किनारे बने कोणार्क के सूर्य मंदिर के रथ में सात घोड़े लगे हुए हैं। मंदिर के अंदर भगवान सूर्य को विराजमान दिखाया गया है। इन घोड़ों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है जैसे ये बहुत तेज गति से दौड़ रहे हों। घोड़ों द्वारा खींचे गए रथ के पहिए, धुरी और चक्कर गति का आभास कराते हैं। खजुराहो के मंदिर मुख्यतः दो धर्मों से संबंधित हैं, हिंदू धर्म और जैन धर्म। ये मंदिर चंदेल राजाओं के द्वारा लगभग एक हज़ार वर्ष पूर्व बनवाए गए थे। आरंभ में इनकी संख्या पिचासी थी, किंतु अब केवल 22 मंदिर शेष रह गए हैं। ये छह किलोमीटर के दायरे में फैले हुए हैं। इन मंदिरों की दीवारों पर कलात्मक मूर्तियाँ निर्मित हैं। ये मंदिर भारतीय प्राचीन कला के सजीव उदाहरण हैं। दक्षिण भारत के मंदिर। दक्षिण भारत के मंदिर सिर्फ़ भारत में ही नहीं, बल्कि पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं। इन मंदिरों की रचनाएँ भारत को एक समृद्ध संस्कृति वाले देश का गौरव प्रदान करती हैं। मंदिर का मुख्य द्वार गोपुरम कहलाता है। यहाँ अनेक विशाल खंभों पर बने मंडप इन मंदिरों की खासियत हैं। दक्षिण में तंजावुर, चिदम्बरम, कांचीपुरम, मदुरई, रामेश्वरम आदि ऐसे ही मंदिर हैं। तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा मंदिर हैं। तमिलनाडु में तंजावुर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इसका शिखर 200 फीट ऊँचा है। शिखर पर स्वर्ण कलश है। इसके गुंबद की छाया कभी भी ज़मीन पर नहीं पड़ती। इस मंदिर का निर्माण ग्रेनाइट पत्थर से किया गया है।
मदुरई का मीनाक्षी मंदिर प्राचीन भारत के सबसे भव्य और महत्वपूर्ण मंदिरों में से एक है। यह अपनी सुंदरता और वास्तु के लिए प्रसिद्ध है। हजार स्तंभों वाला यह मंदिर माता पार्वती को समर्पित है। मुगल कलाकृति। मुगलों का प्रमुख योगदान उनकी अनूठी वास्तुकला थी। अकबर और शाहजहां ने अनेक भव्य इमारतों का निर्माण करवाया। फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाजा संसार का सबसे ऊंचा दरवाजा माना जाता है। शाहजहां ने सात अजूबों में शामिल विश्व प्रसिद्ध ताजमहल का निर्माण करवाया। उसी के काल में लाल किला, जामा मस्जिद आदि इमारतों का निर्माण भी हुआ। मुगल काल की ये सभी इमारतें अपनी सुंदरता और वास्तुकला के लिए संसार भर में प्रसिद्ध हैं। अमृतसर का स्वर्ण मंदिर देखकर दुनिया भर के लोग आकर्षित होते हैं। यह सिख धर्म का मुख्य धार्मिक स्थल भी है। इसके अतिरिक्त अनेक गिरजाघर भी भारतीय वास्तुकला के श्रेष्ठ उदाहरण हैं। इस प्रकार अनेकता में एकता के लिए प्रसिद्ध भारत की भारतीय संस्कृति में सभी कलाओं का मिश्रण।